लक्ष्मीपति विष्णु भगवान की जय। तो चलिए गाइस, आज हम जानते हैं जया एकादशी की तिथि, शुभ मुहूर्त और जया एकादशी की व्रत कथा। माघ माह की शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि 19 फरवरी 2024 को सुबह आठ बजकर फोर्टी नाइन मिनट से शुरू होगी। साथ ही इसका समापन अगले दिन 20 फरवरी 2024 सुबह नौ बजकर पचपन मिनट पर होगा। हिंदू धर्म में उदय तिथि का विशेष महत्व है, इसलिए इसका व्रत जो है 20 फरवरी मंगलवार को रखा जाएगा। है कि हिंदू धर्म में एकादशी के दिन का खास महत्व होता है। सभी एकादशी में जया एकादशी बहुत ही महत्वपूर्ण मानी गई है। जया एकादशी का यह व्रत बहुत ही पुण्यदायी होता है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना की जाती है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार जया एकादशी व्रत करने से बुरे कर्मों के कष्ट दूर होते हैं। इस बार जया एकादशी 20 फरवरी मंगलवार के दिन मनाई जाएगी। जया एकादशी रखने से, इस दिन को व्रत करने से, जो भी व्रत करता है उन व्रतियों को पिशाच जोनि से मुक्ति मिलती है। इस दिन व्रत करने वालों को व्रत कथा अवश्य सुननी चाहिए, तभी उन्हें पूजा का संपूर्ण फल प्राप्त होता है। तो आइए जानते हैं व्रत कथा। तो गाइस, श्री हरि की कृपा से जो मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिए। तो चलिए सुनते हैं कथा। एक पौराणिक कथा के अनुसार इंद्र की सभा में उत्सव चल रहा था। यहाँ सभी देवगण और संत उपस्थित थे। उस समय गंधर्व गीत गा रहे थे और गंधर्व कन्याएं नृत्य कर रही थी। इन्हीं गंधर्वों में एक माल्यवान नाम का गंधर्व भी था जो बहुत ही सुरीला गाता था। वो बहुत ही रूपवान था। गंधर्व कन्याओं में एक सुंदर पुष्पवती नामक नृत्यगना भी थी। पुष्पवती और माल्यवान एक दूसरे को देखकर सुध-बुध खो बैठे और अपनी लय ताल से भटक भटक गए। वही माल्यवान भी सही तरीके से गायन नहीं कर रहा था। ऐसा देख सभा में उपस्थित सभी लोग क्रोधित हो गए। यह दृश्य देख स्वर्ग नरेश इंद्र को भी क्रोध आ गया। उन्होंने दोनों को स्वर्ग से बाहर कर दिया। साथ ही उनको यह श्राप दिया कि तुम दोनों को प्रेत योनि प्राप्त हो गई। श्राप के असर से माल्यवान और पुष्पवती प्रेत योनि में चले गए और वहां जाकर उनको दुख का सामना करना पड़ा। प्रेत योनि अधिक कष्टदायक थी। एक बार एक बार माघ मास के शुक्ल पक्ष की जया एकादशी के माल्यवान और पुष्पवती ने अन्न का सेवन नहीं किया। दिन में एक बार फलाहार किया। इस दौरान दोनों ने जगत के पालनहार भगवान विष्णु का सुमरन किया। दोनों की भाव भक्ति को देखकर भगवान नारायण ने पुष्पवती और माल्यवान को प्रेत योनि से मुक्त कर दिया।
भगवान श्री हरि के आशीर्वाद से दोनों को सुंदर शरीर प्राप्त हुआ और वह फिर से स्वर्गलोक चले गए। जब वहां पहुंचकर इंद्र को प्रणाम किया तो वह चौंक गए। इसके बाद उन्होंने पिशाच जोनि से मुक्ति का उपाय पूछा। इसके बाद माल्यवान ने बताया कि एकादशी व्रत के असर और भगवान विष्णु की कृपा से दोनों को पिशाच जोनि से मुक्ति मिली है। इसी प्रकार जो व्यक्ति जया एकादशी का व्रत रखता है उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। जया एकादशी व्रत करने वाले व्रतियों के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और इस इस व्रत को करने से मनुष्य को मृत्यु के बाद परम मोक्ष की प्राप्ति होती है। जया एकादशी व्रत कथा सुनने से और सुनाने से जीवन के सारे दुख दर्द दूर हो जाते हैं। इसलिए एकादशी व्रत का कथा का बहुत ही महत्व है, कथा पूरी ही सुननी चाहिए। तो ये वीडियो मेरी यहीं तक थी, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। तो मिलती हूँ आपको मैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।